तो आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दिल्ली विधानसभा चुनाव दो हज़ार बीस के लिए क्या कहता है एक एक सीट और कौन जीत सकता है, एक एक सीट की आपको सटीक जानकारी यहां पर मिलेगी। और बात करेंगे निकाय चुनाव में क्या परिणाम सामने आए थे, क्योंकि निकाय चुनाव में बेहद ही चुनौतीपूर्ण रहे थे आम आदमी पार्टी के लिए आंकड़े जो थे, और लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में जो आंकड़े आए थे वो भी चिंता में डाल सकते हैं आम आदमी पार्टी को लिए। और इसके अलावा जो अभी हाल में टिकट चुनाव प्रचार किए जा रहे हैं उसके बाद भी काफी हड़कंप सा मचा हुआ है, क्योंकि आम आदमी पार्टी में कई विधायकों के टिकट काटने के बाद कुछ यहां पर खेल बिगड़ सकता है आम आदमी पार्टी का, ऐसा यहां पर सर्वे निकलकर सामने आ रहा है। लेकिन फिलहाल यहां पर आंकड़े जारी हो चुके हैं और जनता के द्वारा जो सर्वे किया गया, जनता यहां पर आम आदमी पार्टी के पक्ष में या विपक्ष में, इसके भी आंकड़े आपको दिखाएंगे। लेकिन इससे पहले बीस सीटों के लिए जो सर्वे यहां पर आ रहा है सामने वो भी आपको दिखाते हैं। बीस प्रतिशत वोट शेयर इनको मिल रहा है, लेकिन कांग्रेस का यहाँ पर पलड़ा भारी नजर आ रहा है। कांग्रेस तैंतालीस परसेंट वोट शेयर, आम पार्टी को यहां पर सिर्फ तीस परसेंट वोट शेयर जा सकता है। ये सर्वे के आंकड़े यहां पर निकलकर सामने आ रहे हैं। और तिलक नगर विधानसभा सीट के लिए आंकड़े हैं, बी जे पी को अट्ठाईस परसेंट, कांग्रेस को सोलह और आम आदमी पार्टी इस सीट को जीत सकती है, उनतीस परसेंट उनको वोट शेयर जा सकता है। वजीरपुर विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े बनते हैं? वजीरपुर विधानसभा सीट जो है बी जे पी और यहां पर आम आदमी पार्टी के बीच कड़ी टक्कर रहेगी, क्योंकि तैंतीस परसेंट वोट शेयर आम आदमी पार्टी को, तैंतीस परसेंट वोट शेयर बी जे पी के पक्ष में जा सकती है। ये सीट किसी के भी पक्ष में जा सकती है, ये आंकड़े निकलकर सामने आ रहे हैं। सदर बाजार विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े हैं? सदर बाजार विधानसभा सीट के लिए ये सीट कांग्रेस के पक्ष में जा सकती है। जनकपुर विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े बनते हैं? बी जे पी को पैंतीस परसेंट, कांग्रेस के लिए नौ परसेंट और आम आदमी पार्टी को छब्बीस परसेंट वोट शेयर जा रहा है। मतलब यहां पर बी जे पी को फायदा हो रहा है और ये सीट बी जे पी के पक्ष में जा सकती है। तैंतालीस परसेंट वोट शेयर आम आदमी पार्टी के पक्ष में है, मतलब उनके पक्ष में नरेला विधानसभा सीट जा सकती है। हालांकि बी जे पी उनको कड़ी टक्कर दे सकती है, सैंतीस परसेंट वोट शेयर उनके पक्ष में भी जा सकता है। नजफगढ़ के लिए जो आंकड़े यहाँ पर निकलकर सामने आ रहे हैं, एक तरफा यहाँ पर चौंतीस परसेंट वोट शेयर के साथ बी जे पी के पक्ष में सीट जा सकती है। हालांकि आम आदमी पार्टी कड़ी टक्कर दे सकती है, पलटवार भी देखने को मिल सकता है। मुंडका विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े हैं? बी जे पी को यहाँ पर सैंतीस परसेंट वोट शेयर, कांग्रेस के पक्ष में आठ और आम आदमी पार्टी को बत्तीस परसेंट वोट शेयर जा सकता है। हालांकि कड़ी टक्कर आम आदमी पार्टी और बी जे पी में ही यहां से देखने को मिल सकती है। राजेंद्र नगर विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े? राजेंद्र नगर विधानसभा सीट के लिए बी जे पी को तैंतीस परसेंट वोट शेयर और आम आदमी पार्टी को यहां पर इकतीस परसेंट वोट शेयर, दोनों में कड़ी टक्कर फिफ्टी फिफ्टी यहां पर चांसेस रहेंगे और कहीं ना कहीं थोड़ा सा पलड़ा यहां पर बी जे पी का भारी यहां पर नजर आ रहा है। कौंडी विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े? बी जे पी को छत्तीस प्रतिशत वोट शेयर और आम आदमी पार्टी तैंतालीस परसेंट वोट शेयर के साथ इस सीट को आसानी से जीतती नजर आ रही है। चांदनी चौक विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े हैं? यहां पर आम आदमी पार्टी की बात करें तो पच्चीस परसेंट और कांग्रेस के लिए जो पच्चीस परसेंट अगर बात करें तो कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में टकराव रहेगा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के साथ। अगर ये टकराव जारी रहेगा, उसका फायदा बीजेपी को हो सकता है। लेकिन जंगपुरा विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े हैं, बीजेपी को अठारह परसेंट, कांग्रेस के पक्ष में पंद्रह, लेकिन आम आदमी पार्टी यहां पर तीस परसेंट वोट शेयर के साथ इस सीट को आसानी से जीतती नजर आ रही है। महरौली विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े, महरौली विधानसभा सीट के आंकड़े आपको दिखाएं तो अट्ठाईस प्रतिशत यहाँ पर जो है वोट शेयर बीजेपी के पक्ष में, तो आम आदमी पार्टी को तीस परसेंट वोट शेयर के साथ महरौली विधानसभा सीट यहां पर आम आदमी पार्टी जीत रही है। कालकाजी विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े हैं, एक तरफा यहां पर बीजेपी के पक्ष में यह सीट जा सकती है। बुरांडी विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े हैं, बत्तीस प्रतिशत वोट शेयर के साथ आम आदमी पार्टी को सबसे ज्यादा वोट शेयर यहां से मिल रहा है, लेकिन कांग्रेस यहां पर चौदह, तो बीजेपी उनको कड़ी टक्कर दे सकती है इकतीस परसेंट वोट शेयर के साथ। लेकिन द्वारका विधानसभा सीट के लिए क्या आंकड़े हैं, ये सीट यहां पर बीजेपी को चौंतीस परसेंट वोट शेयर जा सकता है, कांग्रेस के पक्ष में पंद्रह और आम आदमी पार्टी को यहां पर छब्बीस परसेंट वोट शेयर जा सकता है। हालांकि आंकड़े बदल भी सकते हैं, फिलहाल ये आंकड़े यहां पर सामने आ रहे हैं, लेकिन चुनावी प्रचार किस प्रकार से होता है इसके बाद कुछ और आंकड़ों में इजाफा या यहाँ पर घटाव भी देखने को मिल सकता है। लेकिन लक्ष्मी नगर विधानसभा सीट के लिए एक तरफा यहाँ पर बीजेपी सीट को जीतती नजर आ रही है। गांधीनगर विधानसभा सीट के लिए आंकड़े दिखाएं तो छत्तीस प्रतिशत वोट शेयर के साथ कांग्रेस के पक्ष में यह सीट जा सकती है। हालांकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी यहां पर दोनों भी यहां पर अच्छा खासा वोट शेयर इनको भी जा रहा है। लेकिन रोहतास नगर विधानसभा सीट के लिए आंकड़े दिखा दें तो बीजेपी को इकतालीस परसेंट वोट शेयर, तो कांग्रेस के पक्ष में चौदह और आम आदमी पार्टी को अट्ठाईस परसेंट वोट शेयर जा सकता है। अगर आपको इन बीस सीटों के लिए आंकड़े दिखाएं तो आम आदमी पार्टी जो है वो यहां पर ग्यारह सीटों पर आ सकती है और बीजेपी सात और तीन सीटों पर यहां पर कांग्रेस यहां पर आ सकती है। इन बीस सीटों के लिए जो आंकड़े यहां पर सामने आ रहे हैं। लेकिन आपको बताते हैं सत्तर सीटों के लिए क्या आंकड़े बनते हैं। इससे पहले एम सी डी जो चुनाव किए गए थे, जो सबसे बड़ा निकाय चुनाव दिल्ली के लिए अंदर है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा महानगर निकाय चुनाव जो किए जाते हैं वो दिल्ली सबसे बड़ा यहाँ पर नगर निकाय जो चुनाव है वो उसमें आते हैं। लेकिन इसमें दो हज़ार सत्रह में ये चुनाव किए गए थे, उसके क्या नतीजे थे वो भी आपको दिखा दें, क्योंकि ये चुनाव जो किए गए थे वो नोटबंदी के बाद बीजेपी को एक बहुत बड़ी यहाँ पर परीक्षा थी और उसमें पास हुई थी। तो modi जी की जो यहाँ पर योजना है उसका चुनाव पर कोई असर नहीं पड़ रहा है, जबकि चुनाव में बीजेपी को फायदा हो इन योजना के तहत। एम सी डी चुनाव के नतीजे आपको दिखाएं दो हज़ार सत्रह की है। देखिए नॉर्थ के लिए यहां पर एक सौ तीन सीटों के लिए जो चुनाव किए गए थे उनमें बीजेपी को बहत्तर सीटें हासिल हुई थी, तो कांग्रेस को सिर्फ चौदह सीटें, आम आदमी पार्टी को यहां पर चौदह सीटें, उधर के लिए तीन सीटें। इसके अलावा साउथ में जो यहां पर निकाय चुनाव के रिजल्ट थे एक सौ चार यहां पर सीटों के लिए, तो बीजेपी सत्तर सीटों पर जीती थी, कांग्रेस तेरह सीटों के लिए, आम आदमी पार्टी सोलह और उधर के खाते में पांच सीट गई थी। और ईस्ट के लिए अगर आंकड़े आपको दिखाएं, तिरसठ सीटों के लिए जो आंकड़े थे वो चालीस सीटें बीजेपी को और कांग्रेस को ग्यारह, आम आदमी पार्टी को नौ और अदर के लिए यहाँ पर तीन सीट। मतलब निकाय चुनाव में जबरदस्त नुकसान आम आदमी पार्टी को दो हज़ार सत्रह में हुआ था। बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनी और कब्जा रहा। और लोकसभा के क्या आंकड़े निकलते हैं, लोकसभा के भी आंकड़े आपको दिखाते हैं। बीजेपी छप्पन प्रतिशत वोट शेयर के साथ सात सीट जो लोकसभा की आती है वो सातों सीट बीजेपी के अपने नाम की। लेकिन कांग्रेस दूसरी बड़ी पार्टी बनी जो वोट शेयर के अंतर से आपको समझ में आ रहा हुआ, और आम आदमी पार्टी तीसरी बड़ी पार्टी बनी जो कि लोकसभा और निकाय चुनाव में आम आदमी पार्टी को जमकर नुकसान हुआ है। अब दो हज़ार बीस के लिए आंकड़े आपको दिखाएंगे क्या आंकड़े बन सकते हैं। इससे पहले आपको लोकसभा के जो आंकड़े थे, अगर उस हिसाब से वोट शेयर यहां पर बढ़ जाता है विधानसभा में भी, तो आम आदमी पार्टी एक भी सीट हासिल नहीं कर रही है। लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस के वोट शेयर के अनुसार बीजेपी को पैंसठ सीट और कांग्रेस के पक्ष में पांच सीट जा सकती हैं। अब आपको दिखाते हैं दो हज़ार बीस के लिए क्या आंकड़े बन सकते हैं। आम आदमी पार्टी यहाँ पर पैंतालीस सीटें हासिल कर रही है। फिलहाल जो यहाँ पर सर्वे है और जो पब्लिक यहाँ पर डिमांड कर रही है, अरविंद केजरीवाल एक बार फिर से पांच साल में जो उन्होंने विकास किया है उसके आधार पर पैंतालीस सीटें उनको जा सकती हैं। हालांकि यहाँ पर दो हज़ार जो पंद्रह का election रिजल्ट था उसमें सड़सठ सीटें आम आदमी पार्टी ने जीती थी, लेकिन कुछ वादे कुछ बातें उनकी अभी पूरी नहीं हुई हैं। उसके मद्देनजर पैंतालीस सीटें उनके पक्ष में जा सकते हैं। कांग्रेस को एक भी सीट नहीं मिली थी, लेकिन इस बार कांग्रेस को नौ सीटें जा सकती हैं, क्योंकि कांग्रेस भी अब पलटवार करती आ रही है। जिस प्रकार से महाराष्ट्र में भी सीटों में इजाफा हुआ, झारखंड में भी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, कई राज्यों में सत्ता में वापसी की है, तो क्या दिल्ली में उनकी वापसी होगी? फिलहाल आंकड़े उनके पक्ष में दिखाई नहीं दे रहे हैं। लेकिन बीजेपी की अगर बात करें तो बीजेपी काफी समय से दिल्ली में अब तक राज करने की कोशिश कर रही है, लेकिन कोशिश इतनी उनकी सफल नहीं है कि वो एक बार फिर से सरकार बना ले। आंकड़े उनके पक्ष में दिखाई नहीं दे रहे हैं, सिर्फ सोलह सीट ही उनको आ सकती है, जो फिलहाल ये आंकड़े बनते नजर आ रहे हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये कई बड़े एक्सपर्ट लोगों की राय, opinion poll थे और जो सर्वे है उसके अनुसार, जो पब्लिक सर्वे है उसके अनुसार मैंने आपको जानकारी दी है कि इन आंकड़ों में भी फेरबदल हो सकता है। फाइनल आंकड़े आपको ग्यारह फरवरी को देखने को मिलेंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है दिल्ली में अब की बार किसकी सरकार, क्या अरविंद केजरीवाल एक बार फिर से सरकार बना पाएंगे? बना पाएंगे तो कितनी सीटें उनको जा सकती हैं और बीजेपी को कितनी सीटें इस बार आ सकती हैं, क्योंकि बीजेपी दम भर रही है कि अब की बार उनकी सरकार, जिस प्रकार से सी ए ए और एन आर सी का जो विरोध किया जा रहा है दिल्ली के अंदर, क्या उसका फायदा बीजेपी को होगा या उसका नुकसान होगा, तो कितना नुकसान हो सकता है और कांग्रेस को कितना फायदा कितना नुकसान होगा, अपनी राय कमेंट बॉक्स में दी सकते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि आने वाली जानकारी का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलता रहे। और एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।